आपको प्यार किया है लोग पहले भी आपको काफी अमेजिंग प्यार करते थे और उससे जादा आप तो मैं जिस तरह ट्विटर भी बात पर सोशल मेडिया में आपको काफी प्यार मिलना है सबसे पहला मेरा सावाल रोगा कि आपने इसी क्या कुछ त्याय करके गए थे कि उस गर में मेरे को यह जाके अचीव करना और अचीव किया क्या अचीव नहीं किया अब तक सबसे पहली बात तो यह है कि अम वरी थाइमफुल कि मैं गई और चीजें ऐसी बन गए कि बिग बॉस तो मुझे बुला लिया क्योंकि मैंने लाइफ में कभी बिग बॉस नहीं देखा है और मुझे पता नहीं कि रियालिटी शो में कैसे रहना है कैसे कंड़ करना है और ना मेरी कोई प्रेपरेशन स्थी तो आइटिंग यह चीज शायद वर्क भी करी मेरे लिए और सबसे बड़ी बात आप रियालिटी शो में जा रहे तो आप रहो रहो और बेस्टिंग बाट बाट बिग बिग रहो आपको याद नहीं रखना पड़ेगा आपने क्या फेक किया था कि यही बहुँ पर हो आप कि रहरा है कि बहुत कुछ में अचीव कर लिया है सबसे बड़ी चीज में आप लोग का प्यार पालिया है और सच्चाई की वही है मैंने आपको होला कि सबसे बड़ी ताकत है कि आपको याद नहीं रखना है कि जूप किया होला था जो कि वहाँ बहुत लोग ऐसे हैं कि they don't abide but मुझे उसमें नहीं जाना है और शायद उस चीज की वज़ासे मुझे और यह लगता था कि ऐसे कैसे कर सकते हैं मुझे तो at least रहना है I don't have to lose myself So, प्यार बहुत मिला है, patience बहुत आ गई है कान के पर्दे थोड़े फट गए बाट अभी लाज चल रहा है मेरा So, जर्दे आपकी जादी की बात करें तो दो पार्ट में डिवाइड हो जाती है एक पार्ट जब गौतम उस घर में थे और रूसरा पार्ट जब गौतम उस घर में नहीं थे सबसे पहरा पार्ट अगर में बात करो तो लोगों का यह मालना था कि This was just for game इन उसके बात जो जिस तरह पता चला जिस तरह आप टास्क करते थे और जिस तरह that was not for game तो उन दो एक्वेशन के बारे में थोड़ा सा अगर आप डिटेल में या फिर अब बार जब आते हो तो उन दो पार्ट के बारे में किस तरह से discussion होता है अपने सहर गौता को पुछा नहीं अईवे मेरी उन से बात नी हुई अभी तक मुछ दो दिन होगा है फोन नी आया उनका तो अभी आपको पता लगया होगा कि क्या game है और क्या नहीं है तो जगड़ा उन से भी वा ना तो उस पे किसीने सवाल नी उठाया स्टैन के साथ भी था ना उसके बाद वो मंडली में चले गए उस पे किसीने सवाल नी उठाया तो वाई only this कहने का मतलब है कभी कभी सर्कूम्स्टैंस चीज़े ऐसी बन जाती है कि आपके रिष्टे तो बनते हैं आपके तरफ से सामने वाले का कितना क्या है उसमें वह भी बहुत matter करते है ताली एक हाथ से नहीं वज़ती है हां वह जो मेरी जर्नी थी उनके जाने के बाद जो भी चीज़े मुझे फील हुई उसके भी बहुत कारण दे कि अब पता लगी कि इतने जन्वेन थे उनकी तरफ से मेरी तरफ से तो सबकी तरफ से मेरे दोस्तों के लिए सच्चे थे बट हां मुझे लगता हम लोग जानी दुश्मन नहीं एक दूसरे के और सब लोग अच्छे से मिलेंगे बात करेंगे जब फिनाले पर मिलेंगे और हमारी बाते होंगी सब गिले शिक्वे हो जाएंगे क्योंकि वह गेम का हिस्सा थे सब लोग तो जगडा करते थे बट बहार आके कौन चीनी आटे रोटी पर आटे पर जगडा करेगा आप मुझे बता क्या आपको लगता कि कि जस तरह आपका इविक्शन अंपैर था उसी तरह सेम वाईश अंकित का भी इविक्शन कई हद तक unfair था सी मेरे केस में तो बहुत unfair था, और मेरा यह नहीं था कि मुझे जाना था अंकित को हमेशा से था कि मुझे जाना भी बंद नहीं थी, तो as per the votes in fact, Tina 10th week में जा के वापस आये थे, so सबको भी यही था, और फिर वो सब जो हो गया कि घरवाले डिसाइड करेंगे, तो घरवाले कैसे डिसाइड कर सकते हैं, क्योंकि हम यहाँ audience के लिए हैं, correct, तो audience का हख आप उनको नहीं दे सकते हो for this particular reason, उस ताइम पे शायद voting line बंद थे, and apart from that, अंकित का already था कि मेरा हो गया है, मेरे case में ऐसा नहीं था, मुझे जबरदस्ती threat समझ के निकाला गया वहाँ से, क्यों, क्योंकि अगर मैं हो थी, तो शायद हो आगे नहीं बढ़ पाते और उसको, अरे, involvement नहीं है, अर्चना के साथ है, अगर मैं किसी की भेड़चाल में होती, या मेरा involvement नहीं होता, तो target सौंधर है, शर्मा नहीं होती, क्योंकि मैं भी alliance बनाती, मंडली में घुश जाती, या ज़रूरत पढ़ने पर अंकित चले गए, तो जैसे प्रियाम का ने, टीना और शालीन के साथ दोस्ती किया, फिर उनसे जगडा किया, फिर उनोंको लगा कि मेरी अर्चना का जगडा हो रहा है, तो उनने अर्चना से बात करना शुरू किया, सो मैं पॉइंट इस सबने पर्मुटेशन कॉबिनेशन बनाए, सिवाए मेरे, और अगर मैंने बनाए होते, गेम के लिए, और मैं सोचती कि मैं वोट के लिए, लोगों से दोस्ती के लिए मुझे करना है, तो आज मैं अंदर होती, आपके सामने मैठके, इंटर्वियों नहीं दे रही होती, दो हाफता पहले, सौदर अब क्या आपको लगते हैं कि इस सीजन में सबसे आथा पैरेंस इंवल्ड हुए है, जिस तरह सुंबुल की में बात करो, सुंबुल की पिदा जी ने काफी कुछ का, प्रियंगा के भाई ने काफी कुछ का, शिव थाकरी के मम्मी ने काफी कुछ का, कि या रखते है कि इस से तरह ये सीजन के सबसे आदा पैरेंस इंवल्मेंट ही, और उसके वज़े से गर में काफी सारी बाते पिगड़ी हैं, सी में को रखता है, पैरेंस के आने से बाते बिगड़ी नहीं हैं, बनती हैं, सब के पॉइंट अफ यू होते हैं, और मुझे अभी तक में एपिसोड्स देख नहीं पाई हूँ, तो मुझे नहीं पता है कि उनकी आईने क्या बोला, उनके भाई ने कितना बोला है, या बाकियों के पेरेंस ने कितना क्या बोला है, बट मेरा ये मानना है कि definitely पेरेंस के आने से energy change होगे थी, vibe change होगे थी, और बाहर का कोई भी इनसान आता है, तो एक point of view लेकर आता है, कोई भी हो, अच्छा बुरा सब के लिए, but what it did best for all of us is, कि सब को एक emotionally strengthen किया उस चीज ने, और रही बात बाहर के point of view की, अब है point of view, जो चीज़े बाहर चल रही है हम को तो नहीं पता थी, correct, और मुझे तो अभी भी नहीं पता है कि किसने क्या बोला है, I'm still going through a lot, तो ये तो बहुत ही अच्छा और एक युणीक चीज बिग बॉस ने लेकर आया कि फैमिली को भी इन्वाल्व किया, अब है किसे आपका इलेक्शन गळात हुआ है, वसी सब्सकों को हो जेते, सुमबूर का देर में कुछ नहीं है, सुमबूर हो गया, NC stand हो जाए, आप इसके बढ़े लेकर बना चल गए, आपको जा लगत है, इसके कॉन वीक फोज मेली काउंगी? मैं यह नहीं काऊंगी वीक है, क्योंकि जिन लोग को स्टार्टिंग से वीक भीरचाल बहुते हैं वो तो फाइनल तक आगए, और जो खेलने वाले लोग है वो आपके सामने मेठके इंटर्व्यू दे रहे हैं, सुमूर का बोलने नहीं होता क्योंकि हमारा पर्सेप्शन अलग है, मैंने कभी कोई टीवी शो नहीं किया है। मैं फिल्म बाकग्राउंड से हूँ और वेब शो मैं करती हूँ। तो मेरा फैन बेस बहुत अलग है, सुमूर का दो साथ से टीवी शो चल रहा है। उसने एक बहुत बड़ा फैन बेस बनाया लोग उसे बहुत प्यार करते हैं। ठीक है। उनकी शायद वो ही पस्नालिटी है कि वो इतने अग्रेसिव नहीं है वो जैसी है शान्त है। अब जैसे वो बोलते थे प्रयांका कि नहीं अंकित का इंवल्मेंट है मेरे साथ तो है। अब उनका इंवल्में इंवल्मेंट उने में आटा है। अमने अंडार्स को क्या जवाब दाओ कि रुक्ति श्तान मंडली में वालती है कि इसología शो भ तो सब आपने अपनी अपनी लेवल से अँए मूने का इन्सान की उन्हार्या का इनसान की अपनी एक अलग जो आपको नहीं करना है, क्या आपको ये बात कितिनी सच्छा ही लगती है इस बारे में? सी करते होंगे लोग जिनको करना है, मुझे पता नहीं है, क्योंकि like I said, मेरे कोई एजंडास रहे नहीं है, अगर मेरे hidden motives एजंडास होते थे, तो शायद में इस चीज का जवाब दे पाती, तो बाहर क्या बाते हो रही थी मुझे नहीं पता, और by the way, just because किसी का किसी से एक bond ब मुझे नहीं पता, तो यह तो कभी भी हो सकता है, और बाहर आके बता लगता है, और किसमत से जादा किसी को नहीं मिलता है, so I don't believe in all this. Saundra, एक अक्ती सवाल मेरा, दो आक्री सवाल, पहले तो अपके सबसे टॉप 3 कौन होगे और डिजर्विंग मिनर अब कौन होता है, आपके अलावा, क्या लगता है, तो टॉप 3 और डिजर्विंग मिनर कौन होगा, और एक और सवाल, लास सवाल जो मेनर हैगा, कि इसके आ पर गोने 105 दिन निकाले, वो विनर से, अपर्ट वं दे नेगेटेव ऐलिमेंट्स, आपके अपने आप में रहना ये एक विनिंग क्वोलिटी है, इतने दिन वहां रह जाना, वो जैसी भी है, जिसको जैसी भी लगती है, बट मुझे पता है कि सच्ची है, और उसके कोई बहुत ऐसे मुखोटे नहीं है, तो और डिसर्विं कि अगर वो बात करते हैं, तो मैं डेफिनिटलो कर नाम नहीं लोंगे, क्योंकि इनको लगता था कि इंवल्मेंट नहीं है, टास्स बहुत अछा लग करती है, तो सबसे बड़ी बात यह हैं कि वो ही उनके अंदर लेश तो बाकी लोग को मुझे पता नहीं, God bless them, all the very best in fact to everybody and I will say may the best one win, but ये मेरी चाहत है, क्योंकि मुझे पता है हम 24 में तरहा है कौन सच्छे है, कौन अच्छे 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 है, कौन डिसर्विग है. सऑढ़े, इसके अलवा लिए, कुछ आने वाले समय को प्रीज भू आतो I have no clue, मैंने उस सीरीज में बहुत हार्डवर्ग किया, मैंने उसके लिए 15 किलो वजन बढ़ाया था, जो की लूस करी रही थी मैं और उसके दौरान मैंने 2-3 प्रोजेक्स भी छोड़े थे, because I wanted to be back to my shape, and अभी भी almost किया है, but मुझे और 5-6 किलो अभी भी मेरा बचा हुआ है, from actually who I was, physicality-wise. So, मैं मिस करे हूँ वो चीज देखना, क्योंकि मैंने उसके लिए दिल, जान से महनत करी थी, और एक अक्ट्रस के लिए starting of her career, इतना de-glamorized role करना और 15 किलो वजन बढ़ाना, मुझे सबने इतना बोला था, तुम पागल हो कुई हो, ऐसे वैसे, तुम ही रोई हो. But मैंने वो सब नहीं सोचा, because आज की ताम में, performance is more important, and आप कितना दे सकते हैं. So I'm glad आप बता रहे हैं कि बहुत अच्छा उसने किया, सिरीजने, Country Mafia ने. Yes, Country Mafia. Thank you so much. Thank you. Thank you.